हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हो आप सब लोग। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि मेरे पास दो speaker box के सेट हैं। मेरे दोनों ये म्यूजिक सिस्टम अलग-अलग हैं। जो आपको लेफ़्ट में दिखाई दे रहा है वो थ्री वे है और राइट में आपको येलो कलर का जो है वो 2 way speaker box दिखाई दे रहा है। मैं अपने पिछले वीडियो में आप लोगों को इसके प्रोफेशनल डिज़ाइन के बारे में बता चुका हूँ, जो कि मुझे एक प्रोफेशनल बंदे ने दिया था और इसका बिल्कुल एक्यूरेट डिज़ाइन है 2 way speaker box का। मेरे उस वाले वीडियो में कमेंट के ज़रिए मेरे एक मित्र ने मुझसे पूछा था कि इसकी टोटल कॉस्ट कितनी है, तो आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ इस छोटे से वीडियो में कि इसका टोटल खर्चा कितना आता है 2 way speaker box बनाने का। दोस्तों, इसमें जो amplifier मैंने यूज़ किया है वो universal का है, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है। ये 50 प्लस 50 100 वाट का amplifier है, जिसका मॉडल US-095 है। काफ़ी अच्छा amplifier है universal का। तो आप इसकी कॉस्ट लगभग तीन हज़ार रुपये लगा लीजिए। मैंने ये ढाई हज़ार रुपये में लिया था, 2500 में, काफ़ी समय पहले। साथ ही आप इसमें जो woofer देख रहे हैं वो sweton कंपनी का woofer है। ये जो woofer है ये 8 इंच 8 ओम 80 वाट का है और साथ ही इसमें जो tweeter लगे हैं वो भी sweton कंपनी के लगे हुए हैं, 4 इंच 4 ओम 60 वाट के। दोस्तों, sweton कंपनी के इन दोनों वूफरों की कॉस्ट लगभग सत्रह सौ बीस रुपये हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। और साथ ही जो tweeter हैं उन tweeter की कॉस्ट जो है वो तीन सौ पैंतालीस रुपये हैं दोनों tweeter के लिए। दोस्तों, इसमें जो आप क्रॉसओवर यूज़ कर सकते हैं वो sweton कंपनी का यूज़ कर सकते हैं टू वे, जिसकी कीमत लगभग दो सौ पचासी रुपये है। लेकिन मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आप डोजी साउंड का क्रॉसओवर यूज़ कीजिए, जो कि हंड्रेड वाट का है, जिसकी कीमत लगभग नौ सौ पचास रुपये है। इसकी कीमत ज़्यादा है लेकिन इसकी ड्यूरेबिलिटी भी ज़्यादा है। इसमें आपको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है और लाइफ टाइम में आपको ये प्रॉब्लम फ्री सर्विस देने वाला है। मैंने भी यही क्रॉसओवर यूज़ किया है अपने speaker system में। दोस्तों, amplifier, woofer, tweeter और क्रॉसओवर की कॉस्ट के बाद अब हम बात करते हैं speaker box की। जो speaker box सामने आप देख रहे हैं वो 17 M M thickness M D F board से मैंने खुद अपने घर पे बनाए हैं। लेकिन मेरी आप लोगों को सलाह है कि आप इसे कारपेंटर के थ्रू बनाएं, आप इसको घर पे ना बनाएं, क्योंकि यदि आप घर पे बनाएंगे तो आपको ये ज़्यादा कॉस्टली पड़ेगा और आपको परेशानी भी बहुत ज़्यादा होगी। आप लोग मेरे पिछले वीडियोस में देख सकते हैं कि मैंने इनको कैसे कैसे बनाया है। दोस्तों, ये दोनों ही speaker box आपको यदि कारपेंटर से बनवाने हैं तो इसका खर्चा लगभग दो हज़ार रुपये के आसपास आना चाहिए।
और उसमें आपको बेनिफिट ये होगा कि फिट और फिनिश जो है वो काफ़ी अच्छी आएगी। साथ ही कारपेंटर आप लोगों को इसमें पेंट वगैरह भी करके दे देगा। तो आप प्लीज़ इसको कारपेंटर के थ्रू ही बनवाइएगा। अब हम बात कर लेते हैं लगभग इसमें पूरा खर्चा कितना आएगा। अब थोड़ा सा खर्चा जो बचता है वो speaker वायर का है, जो कि इसमें कुछ speaker वायर्स भी लगेंगी जिसको आप speaker box और amplifier से कनेक्ट करते हैं। उसकी कॉस्ट भी लगभग पचास रुपये के आसपास होगी, पचास या सौ रुपये मान लीजिए बस। तो ऐसा करके इसमें इतना ही खर्चा आने वाला है। अब मैं आपको टोटल करके बता देता हूँ लगभग कितना खर्चा इसमें आएगा। जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले बताया, तीन हज़ार रुपये का लगभग आप amplifier लगा लीजिए और सत्रह सौ बीस रुपये के इसमें woofer का सेट है, दोनों woofer और दोनों tweeter की कीमत तीन सौ पैंतालीस रुपये। नाइन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का मैंने क्रॉसओवर यूज़ किया है और टू थाउजेंड रुपीज़ के आसपास आप इसमें speaker box की लगा लीजिए, हंड्रेड रुपीज़ की वायर लगा लीजिए। ऐसे करके लगभग आठ हज़ार रुपये की कॉस्ट इसकी बनती है। लेकिन दोस्तों मेन प्रॉब्लम आती है amplifier की। ये वाला जो amplifier है ये ऑनलाइन अवेलेबल नहीं है, ये सिर्फ ऑफलाइन ही मिलता है और ऑफलाइन में कीमत थोड़ी सी कम या ज़्यादा हो सकती है, ज़्यादा ही हो सकती है, तीन हज़ार रुपये से कम शायद आप लोगों को ना मिले ये। और कुछ बंदे यूट्यूब के ज़रिए भी इसको सेल करते हैं, वो थोड़ा सा और चार्जेज आपसे एक्स्ट्रा ले सकते हैं। तो लगभग आठ हज़ार रुपये plus minus one thousand rupees लगा लीजिए इसमें, इतना ही खर्चा आने वाला है 2 way speaker box का। साथ ही दोस्तों मैंने जो amplifier यूज़ किया है, इसके अलावा यदि और कोई amplifier ऑनलाइन अवेलेबल है जो सूटेबल रहेगा मेरे इन speaker box सेट के साथ, तो वो भी आप दूसरे लोगों को सजेस्ट कीजिए कि वो कौन सा amplifier है। कमेंट बॉक्स के ज़रिए आप लिख सकते हैं, कमेंट बॉक्स में आप लिख के बता सकते हैं लोगों को कि अल्टरनेट amplifier कोई अवेलेबल है ऑनलाइन, तो वो सजेस्ट कीजिए लोगों को, ताकि universal जो ऑनलाइन नहीं मिलता है ये प्रॉब्लम सोल्व हो सके। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। यदि कुछ और जानना चाहते हैं, आप लोगों की कुछ सजेशंस है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। और साथ ही यदि आप लोग अपना कुछ एक्सपीरियंस शेयर करना चाहते हैं या अपनी तरफ से कुछ नॉलेज देना चाहते हैं, वो भी लिखिएगा कमेंट बॉक्स में। Thank you, bye bye दोस्तों।